अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही टेस्टी Chatpata mirch mooli gajar ka achar लेकर आए हैं। सर्दियाँ शुरू हो रही हैं और ये सर्दी में ही डाला जाता है अचार। तो जैसे हम बताएंगे उसी ट्रिक से आप भी ये अचार डालिएगा, बहुत ही चटपटा और बहुत ही अच्छा अचार बनता है। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम ये ले ली है हरी मिर्च, ना तो ये ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली। तो इस तरह से हमने इनको पहले धो लिया था। धोने के बाद इनको अच्छे से सुखा लिया है। सुखाने के बाद इनके फिर ये डंठल तोड़ देंगे। डंठल तोड़ने के बाद भी इनको पोंछना है। पोंछने के बाद क्या होगा कि जो भी इनमें पानी रह गया होगा तो वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर हमने ली है ये 250 ग्राम gajar और एक मूली। अगर आप मूली ज़्यादा डालना पसंद करती हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ज़्यादा gajar ली है क्योंकि gajar बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। ये अचार ऐसा बनेगा कि आप दाल सब्ज़ी किसी के साथ भी खाएंगे तो आपको और दो रोटी की जगह चार रोटी आराम से खा सकते हैं। तो इस तरह से हमने सब ये मिर्च तोड़कर पोंछ ली है और इस तरह से आप ये काट लीजिएगा। तो लंबी मिर्च है, इस वजह से हमने इसमें से छः पीस बनाए हैं। अगर आप चाहें तो इसको गोल भी काट सकते हैं, आप चाहें तो इसको पतला भी काट सकते हैं, मगर ऐसी मिर्च काटेंगे तो बहुत ही सही रहेगी। इसी तरह से हमने ये मूली भी काट ली है और gajar भी काट लिए हैं। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा बर्तन ले लिया है, उसमें हम ये डाल देंगे मिर्च, मूली और gajar, इन सबको एक जगह करके हम रख देंगे। जैसे हम ट्रिक और टिप्स बताएंगे आप उसी तरह से अगर इस तरह से अचार डालेंगे तो पूरे साल आपका अचार ख़राब नहीं होगा। हाँ, ख़त्म ज़रूर हो जाएगा मगर ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। तो यहाँ पर हमने कुछ अदरक लिया है जिसको बारीक काट लिया है और 10 से 15 ली है लहसुन की कलियाँ। तो यहाँ पर हमने जो मसाला लिया है वो एक पैन में डाल देंगे। तो यहाँ हमने 4 चम्मच ली है सौंफ, 2 चम्मच धनिया और 2 चम्मच ली हमने राई, आप पीले वाली भी ले सकते हैं। और यहाँ पर 2 चम्मच ही हमने ज़ीरा भी लिया है। इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, इनको बस थोड़ा सा रोस्ट कर लें, इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। और फिर इसमें हम डाल देंगे 2 चम्मच मेथी दाना, इसको भी इन्हीं के साथ हम रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने से ये होगा कि इसका जो मॉइस्चर है वो उड़ जाएगा और इनको हम ग्राइंड करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से इजीली ग्राइंड हो जाएंगे। जो ये हो चुका है तो इसको रख देंगे एक तरफ ठंडा होने के लिए। यहाँ हमने लिया है मस्टर्ड ऑयल, आप मस्टर्ड ऑयल में ही इसको पकाएं तो बहुत डालें अचार तो बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से गर्म कर लिया है। फिर इसमें ये लहसुन की कलियाँ डाल दी हैं। लहसुन की कलियाँ डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे 1 टेबल स्पून हींग।
और यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून ही डाली है हल्दी पाउडर भरकर इसमें डाल दें और इसको अच्छे से मिक्स कर दें। इससे क्या होगा कि जो हल्दी पाउडर का जो वो कच्चापन होता है, लहसुन का कच्चापन होता है, वो सब निकल जाएगा और इससे अचार भी लंबा टाइम तक चलेगा। तो फिर इसमें ही हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ अदरक और बस यहाँ कर देंगे गैस बंद और इसको रख देंगे एक तरफ। तो ये भी अब ठंडा हो चुका है, इसको मिक्सी के जार में डाल के दरदरा सा इसको पीस लेंगे। और फिर ये जो हमने रखी है मिर्च, मूली और गाजर, इसमें ये पीस कर डाल देंगे दरदरा सा। फिर इसमें और जो मसाले हैं डालेंगे, तो वन टेबल स्पून हमने डाली है इसमें कलौंजी और यहाँ पर डाला है एक नींबू का रस। नींबू का रस डालने से इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। और यहाँ पर हमने दो चम्मच ली है कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ आप डालेंगे नमक, तो नमक हमने यहाँ पर ये तीन चम्मच भर कर डाला है। अगर फिर हमें टेस्ट में कम लगेगा, हल्का लगेगा तो हम बाद में डाल लेंगे। और हाँ, ये जो हमने डाला है ये सिरका डाला है, विनेगर, जो ब्लैक वाला विनेगर आता है, ये आप डालें, आपको मज़ा आ जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं। फिर यहाँ पर जो हमने तेल गरम करके इसमें लहसुन, अदरक और ये हल्दी डाली थी, वो भी इसमें हम सब डाल देंगे और फिर इसको अच्छे से दो चम्मच की हेल्प से मिला लेंगे। बस यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि चम्मच में भी कोई पानी ना हो और बर्तन में भी कोई पानी ना हो, एक छींट भी पानी की नहीं जानी चाहिए। और यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो बन चुका है बहुत ही चटपटा अचार। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, लाइक शेयर भी ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ पर आप एक जार ले लीजिए कांच का, या आपके पास कोई भी जार है उसमें आप ये भर कर रख दीजिए। और इसको धूप भी नहीं दिखाने की ज़रूरत है, ये ऐसे ही बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो जाता है और इसकी शेल्फ लाइफ बहुत अच्छी होती है कि अचार भी ख़त्म हो जाएगा मगर ये ख़राब नहीं होगा। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये अचार इतना टेस्टी है कि आप इसको पूरी रोटी, दाल, सब्ज़ी किसी के साथ भी यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अल्लाह हाफिज़।